इस वीडियो में मैं आपके लिए दिखाने वाला हूँ कि हम भारतीय स्टेट बैंक की जो जमा पर्ची रहती है उसे कैसे भरते हैं। account तो हम सभी के पास होता है और हम पैसों का लेन देन भी करते हैं। जब भी हम bank में पैसा जमा करते हैं तो पैसों के साथ हमें एक पर्ची भरकर देना होती है। उसी पर्ची को भरकर मैं आपके लिए इस वीडियो में दिखाऊंगा। अगर आप कम पढ़े लिखे हैं तब भी आप इस वीडियो को देखने के बाद बहुत ही आसानी से जमा पर्ची भर सकते हैं। इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए और इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कीजिए, जिससे कि मैं जब भी कोई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके लिए सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जब भी आप bank में पैसा जमा करते हैं तो bank से आपके लिए एक जमा पर्ची ले लेना है। Bank की जो जमा पर्ची रहती है वो दो पार्ट में रहती है। पहला पार्ट रहता है छोटा और दूसरा पार्ट रहता है बड़ा। जो बड़ा वाला पार्ट रहता है वो हमारा जो है पैसों के साथ जमा हो जाती है वो वाली पर्ची, और जो छोटी वाली पर्ची रहती है, छोटा वाला पार्ट, ये कैशियर हमें सील लगा कर दे देता है, जो कि हमें रखना होती है। इस पर्ची को आप संभाल कर रखें। ये पर्ची हमारे पास सबूत रहती है कि हमने account में पैसे जमा किए हैं। ये मेरे पास पर्ची है। इस पर्ची में आप देख सकते हैं सबसे पहले है यहाँ पर है शाखा ब्रांच, तो यहाँ पर मैं ब्रांच लिख देता हूँ सबसे पहले। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए यहाँ पर मैं भोपाल लिख देता हूँ। और इसके बाद इसमें ऑप्शन है डेट। यहाँ पर आपके लिए जिस भी तारीख को आप पैसे जमा कर रहे हैं यहाँ पर आप उस तारीख को लिख दें। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के तौर पर आज की डेट लिख देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पर आपके लिए अपना account नंबर लिख देना है। आपका जो भी account नंबर है, मैं यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से लिख देता हूँ। आपका जो भी account नंबर है आप यहाँ पर अपना account नंबर लिख दें। यहाँ पर अपना account नंबर डालने के बाद आपके लिए यहाँ पर इस जगह में आपके लिए अपना नाम लिख देना है। यहाँ पर मैं अपना नाम लिख देता हूँ। नाम लिखने के बाद अब आपके लिए यहाँ पर आप जितने भी रुपए जमा कर रहे हैं यहाँ पर आपके लिए वो पैसे लिखने हैं। यहाँ पर मान लीजिए मैं खाते में नकद जमा कर रहा हूँ पाँच हज़ार रुपये, तो यहाँ पर मुझे पाँच हज़ार रुपये लिखना है। इस तरह से आपके लिए यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये लिख देना और यहाँ पर कुल जमा, तो यहाँ पर भी आपके लिए नीचे ही पाँच हज़ार रुपये लिख देना है। और इसके बाद आपके लिए यहाँ पर इस तरह से लाइन खींच देनी है। और इसके बाद आपके लिए यहाँ पर शब्दों में लिखना है। आप जितने भी रुपए जमा कर रहे हैं उन रुपयों को आप यहाँ पर शब्दों में लिख दीजिए। यहाँ पर हम पाँच हज़ार रुपये कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं पाँच हज़ार रुपये लिख देता हूँ।
इस तरह से यहाँ पर आपके लिए जितने भी रुपए आप जमा कर रहे हैं वो रुपये लिख देना है और इस जगह को आपके लिए खाली छोड़ देना है, ये ऑफिस यूज़ के लिए है। और इसके बाद हमारे पास है ये स्लिप का ये पार्ट आता है, तो यहाँ पर भी आपके लिए सबसे पहले आपके लिए यहाँ पर ब्रांच लिख देना है। यहाँ पर मैं ब्रांच लिख कर दिखा देता हूँ आपके लिए। और इसके बाद यहाँ पर आपके लिए डेट लिख देना है। और इसके बाद आपके लिए यहाँ पर भी account नंबर लिख देना है। उसी तरह से आप जिस जो भी आपका account नंबर है, account नंबर डालने के बाद अब आपके लिए यहाँ पर अमाउंट लिखना है। सबसे पहले अपना यहाँ पर नाम डालना है। यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर मैं अपना नाम डाल देता हूँ। नाम डालने के बाद अब आपके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है खाते में नगद जमा। तो यहाँ पर मैं पाँच हज़ार रुपये कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं पाँच हज़ार रुपये लिख देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पर कुल जमा पाँच हज़ार रुपये हो जाते हैं मेरे। और इसके बाद आपके लिए यहाँ पर जो रुपये आप जमा कर रहे हैं उन्हें आपके लिए शब्दों में लिखना है, तो यहाँ पर आप शब्दों में लिख दीजिए। शब्दों में रुपये लिखने के बाद यहाँ पर आपके लिए अपना एक मोबाइल नंबर डालना है। आपका जो भी मोबाइल नंबर है आप यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए। यहाँ पर मैं मान लीजिए यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के दिखा देता हूँ आपके लिए एग्जांपल के तौर पर। इस तरह से आपके लिए अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है पैन नंबर। अगर आप पचास हज़ार रुपये से अधिक जमा कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए अपना पैन नंबर लिखना ज़रूरी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है ब्रांच। यहाँ पर मान लीजिए मेरा account भोपाल ब्रांच में है और मैं होशंगाबाद ब्रांच में पैसे जमा कर रहा हूँ, तो मेरे लिए उस ब्रांच का यहाँ पर नाम लिखना है और इसके बाद आगे यहाँ पर कोड नंबर लिखना है।
इसके बाद आपके लिए यहाँ पर ये लिखा है जमाकर्ता के हस्ताक्षर। यहाँ पर आपके जो है सिग्नेचर करना है आपके लिए हस्ताक्षर। यहाँ पर मैं सिग्नेचर कर देता हूँ।
इस तरह से आपके लिए अपने सिग्नेचर कर देना, आपके जो भी सिग्नेचर है।
और इसके बाद आपके लिए यहाँ पर ये नीचे सब कुछ खाली छोड़ देना है। और इसके बाद आपके लिए यहाँ पर पीछे आ जाना है इस स्लिप में। तो यहाँ पर हम नगद कैश जमा कर रहे हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए हम पाँच हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं। तो मेरे पास जो पाँच पाँच सौ के नोट हैं वो दस नोट हैं। तो यहाँ पर मैं दस नोट लिख देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पर आपके लिए ये पैसे लिख देना है पाँच हज़ार रुपये कुल। यहाँ पर यहाँ पर आपके लिए इस तरह से पाँच हज़ार रुपये लिख देने हैं। आप जितने भी पैसे जमा कर रहे हैं आप उतने पैसे यहाँ पर लिख दीजिए। और अब आपकी जो पर्ची है पूरी भरा चुकी है। अब आप इसे अपने जो भी आप रुपए जमा कर रहे हैं उनके साथ आप इस स्लिप को दे सकते हैं। और इसमें से आपके लिए ये वाली जो स्लिप है ये आपके लिए जो है फाड़ कर आपके लिए मिल जाएगी। इस पर कैशियर जो है सील लगा देंगे। इसके बाद आपके लिए ये पर्ची मिल जाएगी। आपको लिए ये वाली जो पर्ची है ये आपके लिए रखना है संभाल के।